हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है My Exam यूट्यूब चैनल पर। तो आज की वीडियो में हम दोबारा से एक और वीडियो लेके आए हैं आपके लिए, जिसमें हम female supervisor का जो आपका एग्जाम होने वाला है उसके विषय से रिलेटेड जितने भी आपके इंपॉर्टेंट एग्जाम या क्वेश्चन है जो भी, सभी को हम, ठीक है, हर एक वीडियो में कवर करेंगे। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो डाली है जिसमें आपके प्रीवियस ईयर प्लस कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज की हम सेकंड क्लास देखते हैं जिसमें हम सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी को एक साथ कवर करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब कभी भी मैं नई वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है वीडियो का, महिला एवं बाल विकास विभाग का महानिदेशक कौन है? ठीक है, महानिदेशक पूछा है यानी कि जो आपका डायरेक्टर जनरल है महिला एवं बाल विकास विभाग के वे कौन है, तो वो है श्रीमती रेणु फुलिया। ठीक है, रेणु फुलिया। तो कल हमने जो क्वेश्चन किया था उसमें हमने मंत्री के बारे में बात किया था। ठीक है, जो कल की वीडियो थी उसमें आपसे पूछा था महिला एवं बाल विभाग के जो मंत्री हैं वो कौन है, कमलेश ढांडा है। ठीक है, तो आज हमने बात की है महानिदेशक, तो निदेशक कौन है आपकी, रेणु फुलिया है। तो आपको याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एग्जाम में आपका हर एक क्वेश्चन जो इस वीडियो में है आपके एग्जाम के लिए हर एक क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। इनमें से कोई भी क्वेश्चन आपका रिपीट हो सकता है, क्योंकि ग्राम सचिव के पेपर से पहले भी मैंने एक वीडियो डाली थी, वहाँ से भी आपके क्वेश्चन आए हैं, तो इसलिए आपको इस वीडियो से एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है। ठीक है, नेक्स्ट है, महिला एवं बाल विकास विभाग के अपर सचिव कौन है? अपर मुख्य सचिव। ठीक है, यानी कि एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की बात की है आपकी, कौन है महिला एवं बाल विकास विभाग के, तो वो कौन है, अमित झा है। तो महिला एवं बाल विकास विभाग के तीनों आपको याद रखने हैं। ठीक है, डायरेक्टर जनरल रेणु फुलिया है, मंत्री पूछे तो कमलेश ढांडा है, और एडिशनल डायरेक्टर चीफ सेक्रेटरी पूछे आपसे यानी कि अपर मुख्य सचिव पूछे तो कौन है, अमित झा है। तो ठीक है, तीनों मैंने आपको बता दिए हैं इस वीडियो में। नेक्स्ट है, महिला एवं बाल विकास विभाग कौन सी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों के साथ काम करता है? ठीक है, तो ये एजेंसी बतानी है आपको जिसके साथ जो महिला एवं बाल विकास विभाग है आपका काम करता है मिलकर। ठीक है, तो ऑप्शन है आपका यूनिसेफ, ठीक है, वर्ल्ड बैंक यानी कि विश्व बैंक, और यूएनएफपीए। ठीक है, तो इन तीनों के साथ मिलकर यानी कि उपयुक्त सभी, तो तीनों के साथ मिलकर जो महिला एवं बाल विकास विभाग है वो आपका काम करता है। तो मैं फुल फॉर्म बता देता हूं आपको, यूनिसेफ है फर्स्ट, यूनिसेफ जिसकी फुल फॉर्म है आपकी यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड। ठीक है, वर्ल्ड बैंक आपको सभी को पता होगा, और थर्ड है आपका यूएनएफपीए। ठीक है, इसकी फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड। ठीक है, तो ये याद रखनी, इन तीनों के साथ मिलकर क्या करता है ये विभाग काम करता है।
नेक्स्ट है, 1975 के बाद कितने कामकाजी महिला छात्रावासों को मंजूरी मिली है? ठीक है, जो आपके महिला छात्रावास हैं तो 1975 के बाद उनको मंजूरी मिली है, तो वो कितने हैं आपके, वो याद रखना है आपको 20 महिला छात्रावास। ठीक है, और जिसमें से आपके 8 सबसे ज़्यादा मैक्सिमम हिसार में है। ठीक है, सबसे ज़्यादा महिला छात्रावास आपके कहाँ पर है, हिसार में है, और 2 आपके रोहतक में है। तो ये आपको याद रखना है, सबसे मैक्सिमम पूछे तो आपके रोहतक में है और दो ओ, हिसार में है और दो आपके किस में है, रोहतक में है। ठीक है, तो ये याद रखने हैं। तो 1975 के बाद कितने छात्रावासों को मंजूरी मिली है, तो 20 को। ठीक है, नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना को पायलट प्रोजेक्ट के रूप में कहाँ लागू किया गया था? ठीक है, जो मातृ वंदना योजना है आपकी, मैंने कल भी एक वीडियो में डाला था, इसकी जो शुरुआत है कब की गई थी, ये लागू किया गया था एक जनवरी 2017 को। ठीक है, जो प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना है एक एक दो हज़ार सत्रह को लागू किया गया था। और जब ये लागू किया गया था सर्वप्रथम तो ये पंचकूला, ठीक है, पंचकूला में लागू किया गया था पायलट प्रोजेक्ट के रूप में। तो ये याद रखना है आपको, पंचकूला। नेक्स्ट है आपका, आपकी बेटी हमारी बेटी योजना के तहत लड़कियों के लिए कितनी राशि का निवेश किया जाता है? ठीक है, जो आपकी बेटी हमारी बेटी योजना है उसके लिए सरकार जो निवेश करती है, कितने रुपए का निवेश करती है, उसकी राशि पूछी गई है, तो आपको राशि बतानी है। तो ये जो राशि का निवेश करती है सरकार, ये करती है इक्कीस हज़ार रुपये का। ठीक है, और किसके साथ करती है ये, जीवन बीमा जो निगम है एल आई सी, उसके साथ करती है। ठीक है, एल आई सी के साथ करती है इक्कीस हज़ार रुपये का निवेश। नेक्स्ट है, किशोरी शक्ति योजना के अंतर्गत कितने वर्ष की लड़कियों को शामिल किया गया है? ठीक है, जो किशोरी शक्ति योजना है तो महिलाओं के लिए जो योजनाएं हैं उनमें से एक है किशोरी शक्ति योजना। तो इसके अंतर्गत जो 11 से 18 वर्ष की आयु की लड़कियां हैं, ठीक है, किशोरी लड़कियां हैं, उनको इसमें शामिल किया गया है। ठीक है, तो उनके पोषण और स्वास्थ्य की स्थिति और स्व विकास में सुधार करना इसका लक्ष्य है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, कन्या कोष में दान की गई राशि पर कौन से सेक्शन के तहत आयकर में छूट मिलती है? ठीक है, अगर आप कन्या कोष है जो सरकार ने लागू कर रखी है योजना, अगर आप उसमें दान करते हैं तो जो आपका आयकर है यानी कि इनकम टैक्स है उसमें आपको छूट मिलती है, तो वो किस सेक्शन के अंडर है, तो वो है आपका बारह ए सेक्शन के अंतर्गत आपको आयकर में छूट मिलती है। ठीक है, तो ये याद रखना है बारह ए सेक्शन। तो आपको ऑप्शन में मिलेगा बारह ए, बारह बी, इस तरह से बारह सी, तो आपको याद रखना है बारह ए सेक्शन। ठीक है, तो हम डायरेक्ट आंसर पे चलेंगे बगैर टाइम वेस्ट करें। ठीक है, सारे के सारे हम डायरेक्ट आंसर पढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, आईसीडीएस, आईसीडीएस के तहत कौन सी सेवाएं प्रदान की जाती हैं? ठीक है, तो आईसीडीएस है आपका, इसके तहत कौन-कौन सी सेवाएं दी जाती हैं ये आपको बताना है।
ठीक है, तो ये आपका एक प्रोग्राम होता है इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, ठीक है, एकीकृत बाल विकास योजना, ठीक है। तो इसके तहत जो योजनाएं दी जाती हैं तो ये कौन-कौन सी दी जाती हैं, एक तो है आपकी पूरक पोषण, ठीक है, नेक्स्ट है स्वास्थ्य जांच, ठीक है, और नेक्स्ट है प्रतिरक्षा और रेफरल सेवाएं। तो उपयुक्त सभी सेवाएं आपकी आईसीडीएस के अंतर्गत दी जाती हैं, ठीक है। और ये कब से लागू किया गया था आईसीडीएस, ये किया गया था 1975। मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था। आईसीडीएस फुल फॉर्म भी याद रखनी है आपको, पूछी गई है इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, और 1975 को लागू किया गया था ये, और इसके अंतर्गत ये सारी सेवाएं आती हैं आपकी। नेक्स्ट है आपका कानून के साथ संघर्ष में बच्चों के लिए कितने ऑब्जर्वेशन होम चलाए जा रहे हैं, ठीक है, होम्स चलाए जा रहे हैं। तो कानून के साथ जो संघर्ष में बच्चे हैं, ठीक है, कोई कानूनी अपराध करते हैं तो उनके विकास के लिए, ठीक है, उनको विकास के लिए कितने ऑब्जर्वेशन यानी कि उनमें जो बच्चे अपराध करते हैं उनके अंतर्गत रखा जाता है ताकि उनको ऑब्जर्व किया जा सके। तो ये कितने ऑब्जर्वेशन होम चलाए जा रहे हैं, तो ये चलाए जा रहे हैं चार आपके, ठीक है। अगर आपसे पूछे कौन कौन सी जगह है, ये चारों मैं आपको बता देता हूँ। एक है आपका अम्बाला में, ठीक है, चार ऑब्जर्वेशन होम चलाए जा रहे हैं। एक आपका अम्बाला में है, एक आपका हिसार में है, ठीक है, एक आपका फरीदाबाद में है और ये लड़कों के लिए है, ठीक है, फरीदाबाद में किसके लिए है, ये बॉयज़ के लिए है। और एक आपका करनाल में है, ये है लड़कियों के लिए, ठीक है। तो ये चार ऑब्जर्वेशन होम है आपके, और एक आपका स्पेशल होम है लड़कों के लिए सोनीपत में है, ठीक है, इसकी भी बात करेंगे हम। तो आपको चार ऑब्जर्वेशन होम याद रखने हैं, अम्बाला, हिसार, फरीदाबाद और करनाल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका स्पेशल सोनीपत स्पेशल होम, जो अभी हमने बात की थी, चार ऑब्जर्वेशन होम और एक स्पेशल होम जो सोनीपत में है लड़कों के लिए। तो इस स्पेशल होम कब फंक्शनल किया गया था, ठीक है, जो स्पेशल होम बनाया गया था इसने कार्य करना कब स्टार्ट किया था, यानी कि फंक्शनल कब हुआ था ये, तो ये हुआ था 26 दिसंबर 2016 को, ठीक है। तो ये भी याद रखना है आपको, ये भी पूछा जा सकता है स्पेशल होम कहाँ पर स्थित है, लड़कों के लिए है ये, सोनीपत में है, और ये फंक्शनल हुआ था 26 दिसंबर 2016 को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, आईसीपीएस यानी कि एकीकृत, इंग्लिश में डेफिनेशन है इसकी इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम, ये भी याद रखना है आपको, और हिंदी में है एकीकृत बाल संरक्षण योजना के तहत बच्चों के रखरखाव के लिए कितनी राशि दी जाती है, ठीक है। तो एकीकृत जो आईसीपीएस है आपका, इसके अंतर्गत बच्चों के रखरखाव के लिए आपकी राशि प्रदान की जाती है, तो उस राशि का आपको अमाउंट बताना है, ठीक है। ये वो राशि है आपकी दो हज़ार रुपये प्रति बच्चा प्रति महीना, ठीक है। हर महीने एक बच्चे को दो हज़ार रुपये की राशि दी जाती है।
जिसमें आपका चौदह सौ रुपये तो उसके फूड के लिए यानी कि खाने के लिए, और जिसमें छः सौ रुपये आपके किसके लिए होते हैं, उसके कपड़ों के लिए, दवाइयों के लिए और तेल और साबुन के लिए, ठीक है। तो टोटल मिलाकर ये दो हज़ार रुपये की राशि दी जाती है प्रति बच्चे के लिए, ठीक है। तो ये याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इसकी पीडीएफ लेनी है तो आप Telegram link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं नोट्स की, ठीक है। या फिर आप सर्च कर सकते हैं My Exam बाय भूपी दहिया के नाम से टेलीग्राम चैनल पर, तो वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको किसी भी नोट्स की पीडीएफ चाहिए तो। नेक्स्ट है, प्रतिरक्षा के तहत किसका टीकाकरण किया जाता है, ठीक है। जो आपका प्रतिरक्षा है, आपकी सेवाएं दी जाती हैं ये आईसीडीएस के तहत, तो उसमें से एक आपका प्रतिरक्षा है, ठीक है। तो अभी हमने चार सेवाओं के बारे में बात की थी, उसमें से एक आपका प्रतिरक्षा है, तो उसके अंतर्गत टीकाकरण किया जाता है। तो ये किस किस का किया जाता है, गर्भवती महिलाओं और शिशुओं का टीकाकरण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो इंटरनेशनल वुमेन्स डे जो आपका मनाया जाता है वेरी <clears throat> ये मनाया जाता है आपका आठ मार्च को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला एवं बाल विकास विभाग की स्थापना कब की गई थी? ठीक है, तो अगर आप महिला एवं बाल विकास विभाग का एग्जाम दे रहे हैं और उसकी स्थापना आपको याद नहीं है तो <clears throat> ठीक है, तो ये ज़रूर याद रखना है आपको। तो इसकी स्थापना कब की गई थी? महिला एवं बाल विकास विभाग की स्थापना उन्नीस सौ पिचासी में की गई थी, ठीक है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं हम सारे के सारे कवर करेंगे। तो आज की वीडियो में यही क्वेश्चन, तो जो बाकी के बचे क्वेश्चन हैं हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो दो वीडियो में जितने भी आपके निचोड़ है मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का, सभी मैंने आपको एक ही <clears throat> दो या तीन वीडियो में मैं आपको सभी करवा दूंगा, ठीक है, ताकि आपका जो भी विषय से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे आपका एक भी मिस ना हो, ठीक है। तो ग्राम सचिव में भी आपके सात से आठ क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, जो आपकी हेल्प करेगा सिलेक्शन दिलवाने के लिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। अगर आप विषय से रिलेटेड या किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल से ज़रूर जुड़िए। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you.